Virat Kohli के 34वें जन्मदिन पर हम आपको बताएंगे 3 पारियों के बारे में जब विरोधियों के पसीने छूट गए थे। बताएंगे एक एक पारी का रोमांच। इससे पहले आप अगर विराट कोहली को दिल से सपोर्ट करते हैं और बर्थडे विश करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको बता दें कि 23 अक्टूबर भारतीय फैंस के लिए यादगार पल बन गया है। आपको बता दें कि इस दिन टीम इंडिया ने पाकिस्तान को 4 विकेट से हराया था। इस पारी में विराट कोहली ने अद्भुत प्रदर्शन कर फैंस को इमोशनल कर दिया था। आपको बता दें कि इस दिन विराट कोहली ने 53 गेंदों पर 82 रनों की पारी खेलते हुए 6 चौके और 4 शानदार छक्के लगाकर भारत को जीत दिलाकर इतिहास रच दिया था। अब बात करते हैं कोहली की दूसरी पारी की। T20 विश्व कप 2016 में विराट ने मोहाली स्टेडियम में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच विनिंग पारी खेली थी। कोहली ने भारत को मैच जिताते हुए नाबाद 82 रनों की पारी खेली थी। अब बात करते हैं तीसरी पारी की, जो बहुत ही यादगार है। आपको बता दें कि पारी में बांग्लादेश में आयोजित एशिया कप के दौरान ढाका में भारत पाकिस्तान का मुकाबला हुआ था। इस दबाव वाले मैच में कोहली ने शानदार पारी खेली थी। आपको बता दें कि पहले बैटिंग करते हुए पाकिस्तान ने 329 रन बनाए थे। जवाब में भारतीय टीम की शुरुआत खराब रही। गौतम गंभीर 0 पर आउट हो गए। इसके बाद बैटिंग करने उतरे मैदान पर विराट कोहली ने सारा दबाव हटाते हुए 22 चौके और 1 छक्के की मदद से अपने करियर का सबसे सर्वाधिक स्कोर 183 रन बनाया था। विराट कोहली की इस पारी के बदौलत भारत 48वें ओवर में ही जीत गया था। आपको बता दें कि विराट कोहली आज अपना 34वां जन्मदिन मना रहे हैं। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।